Hello everyone, welcome to my channel. So आप लोगों ने कमेंट किया था कि आपको कमीज़ बनाना है। सो आज हम कमीज़ का वीडियो आपके साथ शेयर कर रहे हैं। आप देख लीजिए कि आपको लेंथ कितना चाहिए। अगर आपका 20 लेंथ है तो आप 22 रखेंगे, ठीक है। अपनी लंबाई से दो इंच आप एक्स्ट्रा ही रखेंगे, ये ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे हम निशान लगा लेते हैं बाईस पे, क्योंकि जो हमारी बुज़ुर्ग हैं वो ना ज़्यादा लंबी हैं और ना ज़्यादा चौड़ी हैं, मीडियम साइज़ है उनका। सो ये बहुत अच्छा है। तो यहाँ पे 20 इंच ये हमने कटिंग कर ली है और बाकी हमने साइड में रखा है, ठीक है। तो अब हमें यहाँ पे क्या करना है, जिधर बंद है बंद साइड ही हमें गले की कटिंग करनी है। हमेशा आप गले की कटिंग बंद साइड ही करें। छः इंच हम इसका कंधा ले रहे हैं और ढाई इंच गले के लिए। छः इंच कंधा बहुत है क्योंकि बुज़ुर्ग होने के बाद थोड़ा सा शरीर पे भी असर पड़ता है उसके लिए। और ये वाला गोलाई आप सात इंच कर सकते हो, छः से सात इंच कर सकते हो। इसके बाद हमने आगे की लेंथ जो है वो हमारी तीन इंच है और हाफ इंच पीछे के लिए है क्योंकि हमें बंद कॉलर बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पे हल्का सा हम गोलाई दे देंगे, बस इतना ही हमें कट करना है। इसके बाद इस पे हमें कुछ नहीं कट करना, फिटिंग लगाएंगे, डॉट बनाएंगे तो वो सब चीज़ मेजरमेंट के साथ हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे हमें डॉट लगाना है तो सीने से हमें कुछ इंच नीचे ही, देखिए पाँच इंच नीचे, गले के पाँच इंच नीचे, उसके बाद आपको डॉट लगाना है पाँच इंच का, ठीक है। ये वाला नहीं, ये वाला हमारा राइट है। अब देखिए हमें कटिंग कैसे करनी है। कटिंग करने के लिए आर्म होल आप जैसे पीछे का कटिंग होता है वैसे ही कटिंग कर लें, डबल कटिंग ना करें। सिलाई के वक्त भी कटिंग किया जा सकता है। इसके बाद जो आपका ये वाला कपड़ा है जो जॉइंट रहता है उसे अलग कर लीजिए। ये हो गई इसकी कटिंग। सो हमें इसे साइड में रखना है। ये वाले में हमें, ये पीछे का है, इसमें हमें कुछ भी कटिंग नहीं करना है, वो हमारा बिल्कुल रेडी है। अब हमारा आगे वाला है, आगे वाले को देखिए किस तरीके से नेक की कटिंग होती है और किस तरीके से उसमें बटन या फिर चैन लगाने का काम होता है। तो तीन इंच का जो है गला वो हमें बिल्कुल गोल सा नहीं कट करना है, वी कट करना है, वी फॉर वैन वाला, ठीक है। तो यहाँ पे ये पाँच इंच पे हमने डॉट लगाया हुआ है। तो पाँच इंच नीचे ही क्यों हमें डॉट लगाना होता है, वो इसलिए क्योंकि पाँच इंच का हम ये लंबाई रखेंगे जिससे कि हमारा सर अच्छे से इसमें घुस सके। तो ये कट लगाना ज़रूरी है।
अदरवाइज़ अगर आप कट नहीं लगाते हो तो आपका सर अंदर नहीं जाने वाला, ठीक है। तो अब इसमें हमारी गहराई हो गई है, कटिंग इसकी रेडी है। इसमें भी हम डॉट लगा लेंगे पाँच इंच का। सेम डॉट को हम इस तरीके से टप करेंगे तो ये अच्छे से बन जाएगा, ठीक है। देखिए ये उभर करके आ गया है, तो वो जो सिलता है वो अपना समझ जाता है, ठीक है। इसको हम साइड में रखेंगे। अब हमें बाजू की कटिंग करनी है। बाजू की कटिंग के लिए अगर आपको रखना है आठ इंच तो आप लेंगे दस इंच, अगर आपको रखना है सात इंच तो आप लेंगे नौ इंच, क्योंकि ऊपर के लिए हाफ इंच आपकी सिलाई में जाएगी और नीचे आपका डेढ़ इंच फोल्डिंग में जाएगा। हाफ इंच सिलाई में और एक इंच जो होता है वो फोल्ड होता है, ठीक है। तो ज़्यादा मीडियम ही है मैंने कहा, तो मैंने छः इंच का लिया हुआ है आर्म होल के लिए, बाजू के लिए। अब ये वाला हम आर्म होल के लिए ले लेंगे, ठीक है। हल्का सा हमें इस तरीके से राउंड शेप में लेकर के जाना है, कपड़ा हमें इकट्ठा नहीं करना है बायोगल में, जो कि कांख के नीचे हमारा चुभे, तो उसके लिए। ये हमारी कटिंग हो चुकी है। इसके बाद आप इतना फोल्ड करेंगे और हाफ इंच ऊपर से जाएगा तो ये आठ इंच रेडी हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा कपड़ा बचा हुआ है, अभी हमें इसमें से कॉलर भी निकालना है और हमें पैकेट भी निकालना है। तो पैकेट की लेंथ आप दस इंच रख लीजिए और चौड़ाई आप छः इंच रख लीजिए, ठीक है। इतना बहुत है क्योंकि बुज़ुर्गों के पॉकेट ज़रूर होने चाहिए। कोई भी पैसा देता है तो वो कहाँ रखेंगे। बुज़ुर्ग हो जाते हैं तो उनके पास बहुत सारी चीज़ें नहीं होती हैं जो दूसरों पर के ऊपर निर्भर रहते हैं। सो आप लोग इज्जत करें सभी का। तो वहाँ पे देखिए ये हमारा लेंथ है बकरम एक इंच और यहाँ से हमें इस तरीके से कोन करना है। कोन बनाने के बाद आप दोनों साइड का फोल्ड करके बनाएंगे। इसके बाद आप इसे पेस्ट कर लेंगे अच्छे से। प्रेस से अगर पेस्ट करते हो तो बहुत ही अच्छा आपका रिजल्ट आएगा। और एक पट्टी आपको डेढ़ इंच की चाहिए जो कि बटन लगाने वाला हमारा बनना चाहिए। तो यहाँ पे हम चलते हैं सिलाई की तरफ। हमेशा ये देखिए ये हमारी पट्टी है। पट्टी को हमेशा जिस हाथ से हम खाना खाते हैं, जो हमारा हाथ सीधा होता है उसी साइड हम लगाते हैं बटन वाला पट्टी, और जिस साइड हमारा उल्टा पड़ता है उधर लगाते हैं कच पट्टी, ठीक है। अगर आप ऐसे भूल जा रहे हो तो इस तरीके से आप नहीं भूलोगे। फिर इस कपड़े को हम अंदर के साइड फोल्ड करेंगे। फोल्डिंग करने के बाद फिर एक बार फोल्ड करेंगे और इस पे हम सिलाई बनाएंगे।
ठीक है, तो आप देख लीजिए दोनों कपड़ा एक दूसरे के ऊपर नहीं चढ़ना चाहिए। बहुत ही अच्छे से सावधानी के साथ सिलें ताकि आपका नेक बहुत अच्छा बने। अगर आपका नेक अच्छा नहीं बनता है तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा, चाहे वो बुज़ुर्ग ही क्यों ना हो। हर किसी को खूबसूरत कपड़े पहनने का अधिकार है। ठीक है, तो यहाँ पे ये हो गया। इसके बाद हमने जो पेस्ट किया था वो हमारा इस साइड लगेगा। तो पेस्ट होने से पहले आपको इस तरीके से सिलना है। यहाँ से ये हो गया और जैसे जैसे आपका बकरम है उसी साइड से आप सिल लीजिए। छोटे छोटे कट लगाना बहुत ज़रूरी है। कट लगाने के बाद अगर आप इसे इस तरीके से फोल्ड करते हो तो देखिए ये थोड़ा सा चपका नहीं है, तो इसे हम अंदर कर लेते हैं अच्छे से। तो ये देखिए यहाँ पे आप कोन को अच्छे से बनाएं, ठीक है। अगर आप किसी चीज़ में बकरम लगा रहे हो तो ध्यान दें कि उसका कोन अच्छे से बने। फिर यहाँ पे देखिए कितना प्रॉपर बन गया है। इसे कैसे सिलना है ये ध्यान दीजिएगा। अब देखिए ये बकरम हम इससे एक्स्ट्रा थोड़ा बड़ा ही रखते हैं, तो पाँच इंच से थोड़ा सा अधिक, टू पॉइंट अधिक करके सिलेंगे और बिल्कुल सीधा सिलना है। बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान सा तरीका है ये, ठीक है, बनाने का। इसी तरीके से शर्ट की जो बाजू होती है वो भी ऐसे ही बनती है, तो आप इस आइडिया से उसे भी बना सकते हैं। इसे देखिए यहाँ पे फोल्ड करेंगे तो ये हमारा बन करके रेडी हो जाता है। बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही अच्छा शर्ट आपको मिलेगा। ये आप देख सकते हो, बिल्कुल आपको सीधी सिलाई बनानी है, कपड़े को अंदर करते हुए जाना है, उसके बाद आपको सिलाई बना लेनी है। जैसे आपका बकरम है वैसे ही सिलाई बनाएं। ये देखिए बिल्कुल सीधा ही आप सिलेंगे कपड़े को, ऐसा ना रहे कि जो साइड वाला कपड़ा है उसे भी आप सिल लें। इसके बाद हम कटिंग करेंगे तो हमारा कुछ इस तरीके से सिलाई करके रेडी हो जाता है।
उसे कंप्लीट करने के बाद आप डॉट बना लीजिए। जो डॉट है वो पैकेट लगाने के पहले ही आप बना ले तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। बना लीजिए। फिर आपको कंधे ज्वाइंट करने से पहले आपको बैक वाले में भी बना लेना है। फिर आपको कंधे को ज्वाइंट करना है, जो कि डबल सिलाई आप बनाएंगे। कंधे फटने नहीं चाहिए, आपके कंधे हमेशा डबल सिलाई ही हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। देखिए कंधे भी सिल गए हैं और गला भी बन गया है। अब हमें लगाना है बाजू। तो बाजू लगाने से पहले हमें क्या करना है, यहाँ साइड में हमें फोल्ड करना है, हाफ इधर और एक इंच चौड़ा। यहाँ पे इस तरीके से। ये आपको बहुत ध्यान देना है कि आपको बाजू कैसे लगानी है। दोनों का सिल लेंगे, उसके बाद बीच का पैटर्न हम तैयार करेंगे। बाजू लगाने से पहले हम पॉकेट ही लगा लेते हैं, क्योंकि अगर आप बाजू लगाते हो तो मान लीजिए आपका बाजू पॉकेट पे जा रहा है तो आप उसमें मैनेज कर सकते हो। देखिए आपका ये वाला हमेशा इस साइड ही रहेगा। जिस तरफ आपने बकरम लगाया है उसी साइड ही हमें पॉकेट भी लगाना है। तो यहाँ पे रखेंगे और यहाँ से हमें सिलाई बनानी स्टार्ट करनी है। ये देखिए पैकेट लगाना बहुत ही आसान है। अगर आप देखोगे तो आपको मुश्किल लगेगा, लेकिन अगर आप सिलोगे या देख रहे हो तो आपको आसान लगने लगेगा। ठीक है, तो यहाँ पे इस तरीके से सिलाई बनाएंगे। हल्का सा फोल्ड करके सिलाई आपको बना लेनी है। यही वाला मैं कह रही थी कि अगर आपका बड़ा हो जाता है, आर्म होल की तरफ जाता है, तो आप यहाँ पे मैनेज कर सकते हो। यहाँ आपकी पॉकेट की भी सिलाई हो चुकी है। देखिए अब इसमें कोई भी बुज़ुर्ग रहे, लेडीज़ अपना पैसा रख सकती है, अपनी ज्वेलरी रख सकती है। मान लीजिए वो कुछ भी अगर कोई दे रहा है तो उसे दूसरों को देने की ज़रूरत नहीं है, तो वो अपनी खुद मैनेज कर सकता है। फिर आपको कटिंग करनी है गहराई। देखिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा गहराई लेनी है, क्योंकि बुज़ुर्ग होने के बाद थोड़ा मांस गल जाता है सभी का, हमारा भी होगा आपका भी होगा। सो उस हिसाब से कपड़े भी सिलने पड़ते हैं ताकि उन्हें कंफर्टेबल फील हो, चुभन ना हो। तो यहाँ पे बीच से रखेंगे उंगली और इस सिलाई पे रख करके सिलाई बना लेंगे। सिलाई आपको बहुत ही ज़्यादा अंदर भी नहीं सिलना है, सिर्फ हाफ इंच अंदर सिलें। इसी तरीके से दूसरी साइड।
डबल सिलाई बना लीजिए क्योंकि मजबूत हो जाएगा थोड़ा सा। फिर उसके बाद आपको फिटिंग लगानी है। फिटिंग लगाने से पहले आप कच्ची सिलाई एक बना लीजिए। कच्ची सिलाई बना लेंगे तो फिटिंग लगाते वक्त ज़्यादा कपड़ा इधर उधर नहीं होता है उसके लिए। और नीचे से हमने तीन इंच से साढ़े तीन इंच छोड़ा हुआ है, क्योंकि हमें जिस तरीके से सूट में कट बनाते हैं उसी तरीके से कट बनाना है। तो फिटिंग आप अपने बुज़ुर्ग के हिसाब से रख लीजिए। तीन सिलाई मैंने बनाया हुआ है ताकि अगर उन्हें टाइट हो तो वो खोल सके तीन बारी तक। फिर नीचे का जैसे सूट में बनता है, ठीक है, बिल्कुल वैसे ही बनाना है। अगर आपने सूट में देखा होगा या खुद पहना भी होगा तो आप देख लीजिए कि बिल्कुल सूट के जैसा ही इसमें बनता है। साइड में हल्का सा फोल्ड करना है और सिलाई बनानी है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी सारी वीडियो आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच जाए और आप सीख सकें। अगर आप फर्स्ट दिन से सिलाई सीखना चाहते हैं तो सर्च करें <coughs> सॉरी सिलाई सीखने का आसान सा तरीका पहला दिन, वहाँ से आप मेरी सारी वीडियो देख सकते हैं पेपर से। पेपर से अगर आप वीडियो देख करके सीख रहे हो तो आपको ज़्यादा आसान होगा। आप सौ रुपये में ही सिलाई सीखना स्टार्ट कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि अगर आपके पास मशीन नहीं है या फिर आपके पास कपड़े नहीं हैं तो आप कैसे सीखोगे। वहाँ पे बहुत सारी मदद हो जाती है, ठीक है। अगर आपको सीखना है तो आप सीख सकते हो बहुत ही कम पैसों में और बहुत ही कम समय में। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। इसके बाद ये सिलाई हमारी कंप्लीट होती है। सेम पोर्शन में आपको पूरी सिलाई हो चुकी है। अब हमें लगाना है कॉलर। देखिए बाजू भी लग गया है, नीचे का भी बन गया है। सारी सिलाई कंप्लीट करने के बाद हमें कॉलर लगाना है। सो कॉलर को कैसे नापा जाता है, किस तरीके से लगता है, ये भी आप ध्यान देंगे। नापने का तरीका हमारा यही है, चाहे आपका सूट में हो, कॉलर में, आ, इसमें हो, समीज में हो या फिर शर्ट में हो, ठीक है, यही आपका प्रोसेस रहेगा। अब हमें क्या करना है, कॉलर लगाने से पहले हमें हल्का सा जितना हमारा बकरम है उतना हमें फोल्ड करना है।
अंदर की साइड और हल्का सा कट लगाना है। कट लगाने से क्या होता है कि आपका जो कपड़ा होता है वो इस साइड आ सकता है। ये हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे हमें सिलाई बना लेनी है। इसी तरीके से हम दोनों साइड जितना हमने बनाया हुआ है कच पट्टी या बटन पट्टी, सिर्फ उतना ही सिलना है और ये वाला पोर्शन हमारा बिल्कुल ऐसे रहेगा। ये सिलाई तो हो चुकी है। अब देखिए ये हमारा बकरम रेडी है। तो 16 इंच का था तो 16 इंच हमें नहीं बनाना है। इसमें से जितना हमने सिला है अभी उसे छोड़ करके बनाना है। तो ये 14 इंच ही है क्योंकि एक एक इंच हमारा घट गया है दोनों साइड से। इसे पेस्ट करने के बाद आप कोन इस तरीके से बना लेंगे। इसके बाद आप इस पर सिलाई बनाएंगे। प्रेस कर लेंगे तो आपका ये कोन दिखाई देने लगेगा और आप यहाँ से सिलाई करना स्टार्ट करेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से। ये वाला प्रोसेस आपको बिल्कुल सेम ऐसे ही सिलना है। अब नीचे वाले कपड़े को पकड़ते जाना है और यहाँ वाले बकरम में अटैच करते जाना है। सो, अगर आप सिलाई कंप्लीट करना चाहते हो तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप फेसबुक पे हो, यूट्यूब इतना नहीं चलाते हो, फेसबुक चलाते हो, तो फेसबुक पे भी आप अगर सर्च करेंगे my work my passion तो वहाँ पे भी मेरी सारी वीडियो आप देख सकते हो पेपर का ही, तो वहाँ पे भी आप देख लीजिएगा। प्लीज़ फॉलो करें। जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं, I request कि फेसबुक पे मुझे फॉलोवर चाहिए, सो प्लीज़ मुझे फॉलो करें फेसबुक पे। सेम वीडियो आपको पेपर की वहाँ भी मिल जाएंगी, कपड़े की वहाँ भी मिल जाएंगी, तो उसके लिए आपको thank you होगा जी। प्लीज़ यहाँ पे देखिए बकरम को फोल्ड करना है और उस पर हमें सिलाई बना लेनी है। यहाँ पे हमारी सिलाई कंप्लीट होती है।
देखिए यहाँ पे हमारी सिलाई कंप्लीट होती है। अब हम इस साइड में भी जो हमारा ये वाला है इस पे भी हम सिलाई बना लेंगे अच्छे से फिनिशिंग के साथ, तो और भी ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। देखिए यहाँ से कुछ इस तरीके से ये आपका रेडी है। सो आपको कमीज़ का वीडियो चाहिए था, जिन्होंने कमेंट किया था ये उनके लिए है। अगर आपको कुछ और भी सीखना है तो आप कमेंट कर सकते हो, हम बना करके आपके लिए डालेंगे। सो वीडियो कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।